सामान्य राशि चक्र की तीसरी राशि मिथुन का स्वामित्व बुध ग्रह को प्राप्त है। इस राशि में जन्मे जातक आमतौर पर चतुर होते हैं और लगभग हर चीज में शामिल रहने की कोशिश करते हैं। संगीत व अन्य रचनात्मक गतिविधियों की तरफ इनका झुकाव अधिक होता है। इसके अलावा इन्हें यात्राएं भी बेहद पसंद होती हैं। अक्टूबर मासिक राशिफल 2023 के अनुसार इस महीने मिथुन राशि के जातकों की आर्थिक स्थिति काफी अच्छी रहने की संभावना है, क्योंकि देव गुरु बृहस्पति ग्यारहवें भाव में विराजमान है। पांचवें और बारहवें भाव के स्वामी शुक्र 2 अक्टूबर 2023 से आपके तीसरे भाव में स्थित होंगे। शनि देव की उपस्थिति नौवें भाव में वक्री अवस्था में है। 1 अक्टूबर 2023 से लेकर 19 अक्टूबर 2023 तक बुध महाराज पहले और चौथे भाव के स्वामी के रूप में चौथे भाव में मौजूद हैं। इसके बाद ये पांचवें भाव में चले जाएंगे। 3 अक्टूबर 2023 से मंगल देव छठे और ग्यारहवें भाव के स्वामी के रूप में पांचवें भाव में रहेंगे। इस महीने राहु केतु क्रमशः पहले और सातवें भाव में स्थित हैं। सभी ग्रहों की उपरोक्त स्थितियों के कारण आपको अपने करियर और संबंधों में उतार-चढ़ाव देखने को मिल सकते हैं। इस महीने योग बन रहे हैं कि आपका पूरा ध्यान पैसा कमाने की ओर ज्यादा रहेगा। आइए विस्तारपूर्वक जानते हैं कि मिथुन राशि के जातकों के लिए अक्टूबर माह कैसा रहेगा और जीवन के विभिन्न क्षेत्रों जैसे कि करियर, शिक्षा, प्रेम और वैवाहिक जीवन, आर्थिक जीवन, पारिवारिक जीवन, स्वास्थ्य आदि में किस प्रकार के बदलाव देखने को मिल सकते हैं। कार्यक्षेत्र। करियर के लिहाज से देखें तो नौवें भाव में शनि की उपस्थिति के कारण आपको अनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे, लेकिन कड़ी मेहनत और कठिन प्रयासों के बाद। ग्यारहवें भाव में स्थित बृहस्पति आपके लिए नौकरी के नए अवसर और मौजूदा नौकरी में पदोन्नति के योग बना सकते हैं। आप में से कुछ जातकों को विदेश में करियर बनाने का मौका मिल सकता है। बृहस्पति राहु चंद्र राशि से ग्यारहवें भाव में स्थित होंगे, जिसके प्रभाव स्वरूप आपको नौकरी के कई अच्छे मौके मिलेंगे। इसके अलावा मौजूदा नौकरी में आपको सफलता मिलेगी क्योंकि आपके कौशल में निखार आएगा और कौशल का उपयोग करते हुए आप कई लाभ कमाने में सक्षम होंगे। जो लोग खुद का व्यवसाय चला रहे हैं, वे इस महीने अच्छी मात्रा में लाभ कमाने में सक्षम होंगे क्योंकि 1 अक्टूबर 2023 से ही राशि स्वामी बुध चौथे भाव में विराजमान रहेंगे। ऐसे में आपको पार्टनरशिप से लाभ प्राप्त होने की संभावना बन रही है। इसके अलावा इस महीने आप कोई नई पार्टनरशिप भी कर सकते हैं। आर्थिक आर्थिक रूप से यह महीना आपके लिए बहुत अच्छा रहने के संकेत मिल रहे हैं। देव गुरु बृहस्पति ग्यारहवें भाव में विराजमान है। इसके कारण आपको अपनी आर्थिक स्थिति में प्रगति देखने को मिलेगी, चूंकि इस दौरान आप अच्छी कमाई करने में सक्षम होंगे। ग्यारहवें भाव में स्थित राहु आपको ऐसे लाभ दे सकते हैं जिनकी आपको उम्मीद भी नहीं होगी। साथ ही आपको विरासत के माध्यम से भी आर्थिक लाभ हो सकता है। यदि आप शेयर मार्केट आदि में खरीदारी का काम करते हैं तो आपको वहां से भी मुनाफा होने की संभावना बन रही है। इसके अलावा राहु महाराज आपको धन बचाने के भी कई मौके देंगे। ग्यारहवें भाव में बृहस्पति राहु की युति हो रही है, जिसके परिणामस्वरूप आपकी कमाई बढ़ेगी और इसके कारण आपकी आर्थिक स्थिति भी मजबूत होती दिखाई देगी। जो लोग खुद का व्यवसाय चला रहे हैं उनके ऊपर भी बृहस्पति राहु युति की कृपा बरसेगी और वे अच्छी मात्रा में लाभ अर्जित करने में सक्षम होंगे। इस महीने आपको नए व्यवसाय करने के भी कई मौके मिलेंगे, क्योंकि बुध महाराज पहले और चौथे भाव के स्वामी स्वरूप चौथे भाव में विराजमान है। 19 अक्टूबर 2023 से बुध महाराज आपके पांचवें भाव में स्थित होंगे। ऐसे में जो लोग शेयर मार्केट, स्टॉक मार्केट आदि से जुड़े हुए हैं, उन्हें लाभ मिलने के योग बनेंगे। पांचवें भाव के स्वामी शुक्रदेव तीसरे भाव में उपस्थित है। शुक्रदेव की इस स्थिति के फलस्वरूप आपको यात्रा के माध्यम से लाभ होने के योग बन सकते हैं। स्वास्थ्य, सेहत के लिहाज से भी आप भाग्यशाली साबित होंगे, क्योंकि इस महीने देव गुरु बृहस्पति ग्यारहवें भाव में गोचर कर रहे हैं। बृहस्पति मेष राशि में ग्यारहवें भाव में गोचर करके राहु के साथ युति करेंगे। इसके प्रभाव स्वरूप आप अपना स्वास्थ्य अच्छा बनाए रखने में सक्षम होंगे। हालांकि पांचवें भाव में केतु की मौजूदगी के कारण आपको मानसिक तनाव और घबराहट की शिकायत हो सकती है। वहीं ग्यारहवें भाव में राहु की स्थिति भी थोड़ी बहुत समस्याओं का कारण बन सकती है। ऐसे में आपको सलाह दी जाती है कि प्रतिदिन सुबह मेडिटेशन करें। इसके अलावा राशि स्वामी बुध की स्वराशि में चौथे भाव में स्थिति के कारण आपके स्वास्थ्य में सुधार होगा। कुल मिलाकर देखा जाए तो इस महीने आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। बस आपको केवल थोड़ी सी सावधानी बरतने की आवश्यकता होगी। प्रेम व वैवाहिक। प्रेम और वैवाहिक जीवन के लिहाज से यह महीना अनुकूल रहेगा। बृहस्पति और राहु के ग्यारहवें भाव में होने से आपको प्रेम और वैवाहिक जीवन में अनुकूल परिणाम देखने को मिलेंगे।
आप अपने पार्टनर के साथ सुखद समय व्यतीत करेंगे। इस दौरान आपके बीच आपसी समझ बढ़ेगी, जिससे रिश्ता मजबूत होगा। जो लोग शादी करना चाहते हैं उन्हें बृहस्पति राहु की युति का आशीर्वाद मिलेगा, यानी कि आप इस माह विवाह के बंधन में बंध सकते हैं। दूसरी ओर शुक्रदेव पांचवें भाव के स्वामी के रूप में तीसरे भाव में विराजमान है। ऐसे में जो लोग प्रेम संबंध में हैं, उनके रिश्ते में घनिष्ठता बढ़ेगी। वहीं जो लोग शादीशुदा हैं, वे अपने जीवन साथी के साथ मिलकर भविष्य की योजनाएं बनाते नजर आएंगे और एक दूसरे का पूरा ख्याल रखेंगे। पारिवारिक पारिवारिक जीवन की बात करें तो इस महीने आपको अपना पारिवारिक माहौल बेहद ही सुखद और सौहार्दपूर्ण महसूस होगा, क्योंकि 1 अक्टूबर 2023 से बृहस्पति, राहु और राशि स्वामी बुध कुंडली के चौथे भाव में अनुकूल अवस्था में विराजमान है। इस महीने देव गुरु बृहस्पति ग्यारहवें भाव में गोचर करेंगे, जिसके प्रभाव स्वरूप आपके घर परिवार में सद्भावना बनी रहेगी। परिवार के सदस्यों के बीच तालमेल रहेगा। जो पारिवारिक विवाद पहले से मौजूद थे, वे इस महीने सुलझ सकते हैं। उपाय: प्रतिदिन 41 बार नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करें। प्रतिदिन 41 बार बुधाय नमः का जाप करें। बुधवार के दिन अपाहिज विकलांग लोगों को अन्न दान करें। यह राशिफल आपकी चंद्र राशि पर आधारित है।